तो अब आप अब आप एलकम बैक तो दक्षिनाई क्लास नाव विल्टी प्राबबिलिटी डिस्चिजिशन सिंपल टॉपिक है ठीक है सबसे पहले तो इसमें रेंडम वेरियबल क्या होता है रेंडम वेरियबल देखो क्या है रेंडम वेरियबल is a function which assign numerical value to each possible outcomes ठीक है जो भी outcomes है ठीक है उसके numerical value को ही रेंडम वेरियबल वोलते हैं आगे बास समझ में नहीं भी आया हो तो यह प्राब्लम आपके सामने लिखा है इसलिए मैंने कुश्चन लिख भी आ है तापके आपको समझ में आ जाए कि क्या है ठीक है देन सेके दे और कीयानने समझेटिछ देन ऐस में आपका कर दोदुने कि अलवस्ट डिसृट्रीबि purity चाहिँ का आगे बात समझे तो रेटम वेरिवल क्या है कि नियुमेरिकल यान। नियुमेरिकल वेलिओ आसाइं करना और नाशी सिर्त कम के लिए As number of asses drawn ठीक है यहां पर random variable क्या है Number of asses drawn ठीक है यह आपका random variable है तो नंबर of asses क्या हो सकते है 0, 1 2 क्योंकि कितनी card draw की जा रही है 2 cards तो random variable क्या है आपका Number of asses तो Number of ass क्या हो सकता है 0 या फिर वन या फिर दोनों के दोनों एड़ यह आपका रेंडम वेरिवल हो गया आगे बात समझ में तो एक्स जो बोलता है एक्स यहां पर हमें जो बोला जीरो मतलब कोई भी एस नहीं आया है वन बोला मतलब नंबर आफ एस बन और टू बोला नंबर आफ इस टू आगे बात समझ में तो यह तो आपका हो गया रेंडम वेरिवल एक्स ठीक है अब हम सबसर पहले तो कुश्चन में प्राबबिलिटी डिस्टिबिशन टेवल बनाते हैं और प्राबिलिटी डिस्टिबिशन टेवल यह कुश्चन नमबर 64 में हम दो तीन पाड देखेंगे ठीक है तो कुश्चन से लिए अचि cozy है ञ Mars लिए जल्दी आजा टौं सबसे बहुग है तब सो अब गीने दीशिछबिशन टेवल प्राबिलिटी डिस्टिबिय क्या एक सको कहीं कहीं और एक सको कहीं कहीं X1 भी लिखते है तो उसके प्राबबाबीलिटी कि जहार से सबने क्या क्या हो रहा है स्म rolls में आ गया बेरtt में क्या है डिमेरिकल वैल्यू आपोसिल आउटकॉप तो यहां पर और अमर्यश क्या है तो यह आपके पॉसिवल है यह जान रखना जितने पॉसिवल आउटकम ऐसे नहीं कि एक सापने जीरो लिया वन लिया टू नहीं लिया ऐसा नहीं होगा तो टू तक हो सकता है तो आपको जीरो बन टू यह तीनों केस नहीं पड़ेगा आगे बास समझ लेगा तो यह रेंडम बेरिवल और उसके करस्पोंडिंग हम उसकी प्रॉबिलिटी लिखेंगे मतलब रेंडम बेरिवल की वैल्यू निमेरिकल वैल्यू जीरो है जीरो मतलब यह हुआ कि नंबर आफ एस नहीं आरहे तो नंबर आफ एसेस इसको बोल दिया अफ्यर एक ज्रुटी आपको पर विल्टी ऑलफा थरी जमार कंवiben तब आगे बास समझ भे तो प्राबिबिटी लिख लेते हैं अल्फा बन अल्फा बन क्या हो जाएगा कितनी कार्ड और ब्रॉं कर रहे हो तू तो फिप्टी टू सी टू और कितने एसे चाहिए कुछ भी नहीं तो हमारे पास नमरा वेसे कितने होते है चार तो 48 मैंसे वना ए अल्फा टू क्या बोला गया है अल्फा टू किसकी प्रावबिलिटी है जब रेंडम वेरिवल की वेल्यू वन है रेंडम वेरिवल की वेल्यू बन मतलब नमबर आफ एस इस वन तो एक हो जाए टोटल तो हमें तो दो कार्ड ड्रॉं करना 52 मैंस है और एक एस चाहिए बाक अरा फैसे स्टू तो फॉरसी तू इंकालन लगत एफंध्यार फॉर्टी एट मेंसे दो काड़ अर्षणी हमें यहां पर यह सुनो यह हो गया 52 तो अलफा बन की वेल्यू हमारे पास आ गई कितके आ गई 48 यह आप यहां पर रखदो तो यह आपका प्राबबिटी डिस्टिविशन टेवल कम्प्लेट हो गया रेंडम वेरिवल उसके करणस्पोर्णिंग उसके प्राबबिलिटी ठीक है अब इसी में एक सेके अब बन कैसे निकालेंगे बहुत ही सिंपल है आपके पास यह टेवल आगे डिस्टिविशन टेवल तो आपने स्टेटिस्टिक्स पढ़ लिया होगा अभी तक इस टेट्स पढ़ लिया है तो यह आपका काम करेगा और वेरिवल की तरह बरिवल है रेंडम वेरिवल मतलब यह और प्राबोबिलेटी काम करता है फ्रिक्वेंसी की तरह यह आपका होगया वेरिवल एक्स की वेल्यू स्टेटिस्टिक्स को याद करो उसी तरह यह भी चलेगा चीए और यह आपने स्टेट्स नहीं भी पड़ा है कोई भी कारण बस नहीं भी पड़ा है तो आपको एक फॉर्मुला बता दूंगा एक दो फॉर्मुले वह याद रिख लिए चीक है बट कि 99 परसेंट चांस है कि आप लोगों ने पड़ी लिया होगा तो यह आपका वेरिवल फिर से बना लेते हैं अचा यह जो है आपका हो गया x1, x1, x2, x3 यह हो गया x2, x1, x2, x3, x1, zero, x21, x3, 2 आगे बाद समझ में तो हम यहाँ पर एक टेबल, अच्छा मीन का जो फॉर्मुला होता है, मीन आपका होता है समिशन आफ आर इस उकल टो बन टो एन एकसाई एंपाई होता है इस्टेट्स में क्या होता है एकसाई एफाई का सम्द तो यहां पर फिक्वंशी की तरह कोन काम करेगा करेगा अद अदि तो रेंडम वेरिवल की वैल्व निमेरिकल वैल्यू इन्टू इसके करस्पंडिंग प्राबाबिलिटी ठीक है इसको रिलेट कर रहें इस से उसमें क्या होता है एक साइड एफाई अपॉन में समिशन ऑफ एफाई तो यहां पर क्या होगा समेशन ऑफ पी आई नीचे डिनॉमेटर में आना चाहिए बट समेशन ऑप पी आई कितना होगा बन तो कि अब दो कार्ण निकाल दो तो वह कोई इस ना है यह एक एसा सकता या फिर दो एसा सकते हैं तो इन सब के प्राबबिटी का सम कितना होगा वन तो डिनॉमेटर में समिशन ऑप याई लिखा हुआ जो कि कितना है वन आगे बात समझ में यह तो आमने बात कर लिए कब बात करी आपके पास जब वेरिवल्स एन है औ इस प्रटिक्रलर प्रॉबलम के लिए मीन निकलना आपको तो यहां पर हो में हो जाएगा इसमेशन ऑफ और बंटू कहा तक total 3 variable है आपके पास X1, X2, X3, XI, PI तो यह आपका लिखा हुआ है X1, P1 और यहाँ पर P1 मतलब यह probability तो इसको हम लिख सकते हैं अलफा 1, X2, अलफा 2 प्लस X3, अलफा 3 आप इसको calculate करो तो यह आपका आगया mean तो 0 into alpha 1 या alpha 1 आपका क्या है यह 48 into 47 divided by 52 into 51 प्लस यह है X2 कितना है वही 1 यह random variable की value 1 है ना into alpha 2 यह लिखा हुआ है 2 into 4 that is 8 into 48 divided by 52 into 51 plus X3 कितना है 2 तो 2 into alpha 3 4 into 3 divided by 52 into 51 यह तो आपका 0 हो गया 0 into something 0 अब यहां से calculate कर लो तो यहां से आपका कावना 4 into 2, 8 हो गया तो 8 common आगया 48 plus 3 divided by 52 into 51 और 48 plus 3 हो जाएगा 51, 51 cancel हो गया 8 upon 52 यह हो गया 2 upon 30 तो यह आपका mean आगया आगे बास समझे यह आपका आगया mean यहां तक clear है वड़ी अठीक है अच्छा और हाई इसमें एक और चीज़ है आपने यहां गोला था probability distribution table होता है या फिर ordered pair या फिर equation तो ordered pair मतलब ऐसे दे रखा है कि 0, alpha 1 मतलब 0,1, alpha 2 और 2, alpha यह ordered pair दे दिया मतलब यह आपके random variable हो गया random variable 0,1,2 और उसकी corresponding probability ऐसे लिखें मतलब कभी कभी table ही बनाते है या फिर ordered pair भी बोला जाता है कही कही तो आप तो table ही बनाओगे पड़ कई ऐसा लिखा हो तो बहुत प्रावर्टी distribution ही ही ठीक है तो यह तो हो गई बात किसकी mean की mean कितना निकाला हमने 2 by 30 ठीक है आपको तो क्या याद रखना है फिर से इवार बता जेता हूँ यह आपको याद रखना है summation of x i state में क्या होता है summation of x i, f i upon summation of f i यहाँ पर वहाँ frequency होती है यहाँ उसको किसमें चेंज कर भिया probability में तो summation of probability तो summation of f i होता है यहाँ जाएगा summation of pi तो summation of pi हमेशा 1 होगा तो denominator आपका 1 हो गया तो इसलिए इतना पार्ट बचा आगे बात समझ भे तो यह हो गई mean की बात अब ऐसे ही हम बात करेंगे variance की तो variance का आपको formula पता होगा तो variance को हम कहां देखें यहाँ यही देखते है यही पर देखते है mean याद रखना mean कितना था 2 by 30 mean की value हम लिख लेते है 2 by 30 इसके ज़रत पढ़ती है variance में इस question के अंदर अब तो हम यह क्या क्या देखा probability distribution table उसके बाद second क्या था हमारा expected value या फिर mean और third है अपका variance थर्ड है वार वेरिएंस यदि नमबर आफ जो रेंडम वेरिवल है वो आपके बेरिवल्स आपके पास एन वेरिवल्स है और तो उनके corresponding probability पीवन इसकी पीटू ऐसे इसकी पीएंस तो इसके लिए variance आपका होगा variance उसको ऐसे एकता है वेर वेरियंस हो जाएगा summation of r1 to n वहाँ पर क्या होता है fi x i minus mean chi square upon में summation of fi तो यहाँ पर frequency को replace कर दिया हमने probability से तो नीचे वाला summation of पी आई आपका क्या होगा वगा वगा आगे बात समझे और इसी को हम ऐसे भी लिख सकते हैं कैसे इसी को हम convert करके r1 से लेके n तक p i x i का square minus mean का square या mean की square को फिर हम ऐसे लिख सकते हैं mean का formula भी हमने देखा क्या होता है summation of x i fi का square ठीक है तो यह आपका variance हो गया ठीक है याद रखेंगे यह और variance क्या होता है भाई sigma का square sigma क्या होता है standard deviation positive या ऐसे बलो चलो उसको बात में देखेंगे सबसे पहले तो हम इसकी बात कर लेते हैं तो इस case में इस particular case में variance variance भूबले तो sigma square ठीक है वो क्या हो जाएगा summation of pi x i का square और i1 से लेके कहां तक जाएगा 3 तक 3 variables से आपके पास minus mean का square mean अभी हमने निकाला था 2 by 13 यह हो जाएगा ti इसकी frequency alpha 1 into x1 कितना है 0 तो उसका square plus alpha 2 into x2 है 1 का square plus alpha 3 into x3 that is 2 का square minus mean अभी निकाला था 2 by 13 का square mean निकाला 2 by 13 तो उसका square यह हो गया तो यहां से आपका variance हाजाएगा alpha 2 की value है आपके पास यह लिखी हुए है 2 into 4 that is 8 into 42 8 into 48 divided by 52 into 51 into 1 का square plus alpha 3 की value है मारे पास 4 into 3 divided by 52 into 51 into 2 square that is 4 minus यह हो गया 4 by 169 या फिर ऐसे नहीं दो भी 2 square divided by 13 कि इसको है ठीक है अब हमने क्या किया denominator से यहां से भी 13 का मलिया यहां से भी 13 का मलिया यहां से और यहां से भी 13 तो वहां से 13 आ रहा है ठीक है यहां से 13 का मलिया और उपर से 4 into 4 16 16 का मलिया तो यहां आपका बसता है 16 का मले रहे है तो 8 24 ठीक है 24 बसता है और इधर से आप कॉमन अच्छा 13 और 51 भी कॉमन ले लेते हैं तो उधर 13 इसकर बचेगा ना चलो ठीक है तो यहां पर बसता है 16 कॉमन लिया तो 24 अपन में यहां बसे बचेगा आपका 4 into 51 यहां पर बचेगा 3 यहां बचेगा 4 into 51 minus 2 अपन में 30 अच्छा उधर से 16 में जो कॉमन आया है तो फोर इसको एक और फोर तो फोर नीचे लिए अच्छा इसको सिक्स मल्टिप्लाइ करेंगे तो 16 बाइफ फोर हो गया ना कल्कुलेशन आप कुछ कर सकते हो अब डिनॉमिनेटर से कॉमन आपका आ रहा है फोर है ना तो डिनॉमिनेटर से फोर कॉमन आ रहा है तो यह फोर बाइ थर्टी और यह बचेगा ट्वंटी फोर प्लस ट्री ट्वंटी सेवन बाइ ट्रिप्टी बन माइनस बन बाइ थर्टी अब इसको आगे सॉल्व कर लेना तो यह आपका आगया वैल्यू किसका आगया वैरियंस का और अब आता है एक स्टेंडर्ड डेविएशन चेटेंडर्ड डेपीएशन वह होता है पॉजिटिव के आफ अंडररूड वेरियंस यह जो वैल्यू यह यह पूरा इस कंडल wond आप का हो गया इस्टेंडर्ड डेविएशन डटीट इस सिंग्मा की बेरियंस गहां सिंगमлись सिगमा अक्न और से लिए सिगमा फोंक्तिए औ टेवल बना लिए उसके बाद मीन निकाल लिए और बेरियंस निकाल लिए बस इतने ही अपने को देखना है ओके अब अब टाविएटिज डिस्टिबुशन में यह तो इन जनरल वाद कर लिए फॉर्मुले आपको याद ऐसे कोई कटना ही नहीं होनी चाहिए याद रखने में क्यों क्योंकि हम स्टेट्स अल्रेडी पढ़ चुके होते हैं तो यह तो एक बैसिक फॉर्मुले होते हैं स्टेटिस्टिक्स में जो कि हमें याद रखना ही पड़ता है तो यह हमने प्रॉब सबसे पहली बात तो आपके पास कि जो आउटकम्स होंगे में दो होंगे और वो आउटकम्स जो होंगे वो क्या होंगे आपका एक टो हो सकता है सक्सेश और दुसरा क्या हो सकता है दो ही चीज हो सकती है या तो सक्सेश या फिर फैलर ठीक है और सक्सेश को हम बोलता है प्राबबिलिटी पी और फैलर को बोल देते हैं क्यों मतलब दो ही केस होंगे आपके पास तो सक्सेश या फिर फैलर ही होगा तो उनका सम प्राबिलिटी का सम कितना होगा वाइनमेल डिस्टिबिशन में बात सवज में आगी दो ही चीज होगी सक्षेस्ट या फिर फ्रेल ओके और और शेकेंड चीज है नमबर ओफ टाइम्स एक्सपरिमेंट इस कंड़क्टे एन नमबर ओफ टाइम्स दूसरी बात हमने क्या वली कि जो एक्सपरिमेंट कंड़क्ट हो रहा है वो कितने टाइम्स हो रहा है एन टाइम्स ठीक है तो इसको लिखने का तरीका एक यह भी होता है बी एन पी बी मतलब बाइनमिल सब्सक्राइब जैसे आपसे बोला जाए कि भी जैसे आपसे बोला गया है कि एक कॉइन को एक कॉइन को बाइस कॉइन है उसको टेन टाइम्स तो किया गया है या टॉस किया गया है को इन को टेन टाइम्स तो किया गया है और हैड की प्राबबबिलिटी टू वाए त्री है कि इसको मुझ सकते हैं बाइनोमिल डिस्ट्यूबूशन एक अपका है लाना सक्सेस माना गया है किसी भी ट्राइल में आगे बात समझ वे तो इसको मुझ सकते हैं यह बद इसको बोला गया सक्सेस है डाने एडाना और यह हो गया आपका number of times कितने times आपका coin toss किया जा रहा है आगे बात समझ वे एक coin को में 10 बार उच्छाने और आपसे बोला जो आए कि head आना आपका success हो गया और bias coin है उसकी probability आपको दे रिख लिए 2 by 3 तो यह जो लिखने का मतल़ है कि experiment 10 बार conduct किया गया है और यह है head की probability क्योंकि उसी को success माना गया है अच्छा success or failure हम हमारे इसाफ से किसी को भी मान सकते है अगे बात समझ वे तो यह आपका हो गया binomial distribution च्छिक है अब आपको probability distribution समझ में आया अच्छा बाइस कोईन है तो हेड की probability यह होगी तो टेल आना कितना हो गया बन बाइस यह सक्षेस की प्राविटी यह फेलर की प्राविटी सम कितना हो गया बन जो बताया गया था है कि अब जैसे हमने प्राविटी डिस्ट्रीशन में देखा एक्सपेक्टेड वैल्यू मीन वैल्यू और वैरियंस देखा था ऐसे भी हम इसमें भी देखेंगे एक्सपेक्टेड वैल्यू और मीन थिक है वो होता है एन इंटू पी के बड़ाव सिंप्ली यह फॉर्मुला आपको याद रखना है क्या होता है यह एन इंटू पी एन क्या है नंबर आफ टाइम एक्सपेरिमेंट कंड़र्ट किया गया है पी क्या है सक्सेस की प्राब्लबिटी ठीक है कि अच्छा कैसे आता है यह चलो बता देते हैं żyć यहांसर समझना इस टाइपडिन को को Olis यहांसर की उसकी प्राब्लबिटी यह होगे है तो पांच बार है आ रहा है इसके प्रावबिटी लिख सकते हैं कि दस में से हमने कोई भी पांच पांच टॉस ले लिए यह समझना दस में से कोई भी जिस आप याद करो प्रावबिलिटी ओफ इस्टिंग याद आ रहा है अरिवास समझ में उसमें हमने कुछ ऐसे किया था कि ऑब्जेक्ट बन टाइम सारा अबजेक्ट टू टू टाइम सारा अबजेक्ट ट्री टाइम सारा तो उन सब का रेजिबेंट कर दिया था और एक इस्टिंग की प्रावबिलिटी लेख लेए ती तो जैसे इस कोश्चन मे पांश को टाबब मैं बोलू कि बूला फेड्ट अपका चार वार आए तो कि याइड आपका कितनी वार आएगा चार बार तो टू वाय ठीकी पावर हो गई वन और सिक्स टाइमस क्या आएगा फिर है टेल आएगा अरे बहुत है और तब चार हेड्ड और शिक्स टाइमस क हुआ है तो यह चार है और चेल का अरेंजबंट क्या हो जाएगा टेन से लपन में पोर सक्टोरियल सिक्टोरियल या इसको में लिख सकता हूं कि तेन सी फोड मतलब समझने का भाई हमने इनका अरेंजमेंट किया था याद आ रहा होगा है यह सी टारेट हम लिख सकते हैं कि टोटल दस तो उसमें से चार आपके हेड आ जाए कहीं भी तो बाके बचे जगा कितनी एच्छे तो उन छे पर क्या जाएगा तेल आ जाएगा उसका एक ही तरीका होगा आगे पास समझ में तो यदि हम बोले बाइनोमिल डिस्टिविशन आड़ र आर आर कि अगया है कि नंबर आफ है इस इस प्रावलम की बात करें इसको हम रिलेट करें कि आफ मने टास जो है टेन की जगए एन कर दी और एकड की प्राबबिटि यही रखी है बात को समझ ना क्या बोलने जा रहा हुए तो नंबर आफ जो एक्सपरीमेंट हो जब चआफ्या 6 j कि या बाद सम्झ में आती है नहीं बात सम्झ में आती है जैसे हमें लिखा मनलब मुझे 4right चाहिए तो आर की जगर क्या रख दो यह वन गया क्या मुझे शिक्स हैड चाहिए तो आर की जगर क्या रख दो आउप 6 रख दो किसी एक्सपेरिमेंट के लिए प्राबबिलिटी यह हो गई क्या है तो अब इस पर आता है मीन का हमने फॉर्मल देखा था क्या देखा था समेशन ऑफ एक्साइड पी आइड तो समेशन चलता है वन से लेके एन एन एक्सपेरिमेंट जो है एन टाइमस कंड़क्ट हो रहा तो हम देख रहें तो उसके लिए है आप एकसाइ लिखोगे ऑर प्राबबबिलिटी लिखोगे आगे वास समझ में कि उसकी 0-1 फिर 2 345 ऐसे लिखोगे और उसकी पर्व्लिटी जिसे जिरो टम आपको इसुचेस चाहिए तो क्या करोंगे एक टायम सक्षेस यह तो और तो टुटाम संचसेस तो एंसटी टू पी स्क्कषर क्यू पावर एं-स टू अरी बात समुझेसज चाहिए कि रेंडम मेरेबल का डिफाइन क्या में कि सक्षेस नंबराव सक्षेस nc5 हो जाएगा यह हो जाएगा पी पावर 5 और क्यू पावर n-5 यह अशा चलता रहेगा ठीक है अब आपने यहाँ पर स्टार्ट कर लिया 0 से 1 से स्टार्ट किया ना चलो 0 से कर देते कोई दिख कर देते 0 से भी करना चाहो कोई दिख कर दे कि यह अपका हो जायागा दो रैननम घरिवल क्या होगी आपका ओर तोमखो आँनम होजाएगा दिंगा मतलब आपका जीरो से ठीटिक नहीं ठीडिक फ्रट श्रस्ट्ट अन्क wynn अब उसकी corresponding probability क्या होगे आपको आज सक्सेस चाहिए अभी हमने देखा तो एन में से आज सक्सेस चाहिए आपको तो वह जाएगा यह पावर और यह क्यों पावर इन में यह एक स्ट्रिंग की प्राबबिलिटी और टोटल वह कैसे एक्सपरिमेंट कैसे कंडेक्ट हो सकता है वह यह एक स्ट्रिंग में भी देखा था और फिर से एक बहर समझा दिया आजाना चाहिए इसको हम स्वाव करें तो वह वैल्यू आपकी यह आएगी कैसे आएगी देखो तो कि समेशन ऑफ आफ जीरो से एं आर, mcr को मिख सकते है एं बाइ आएं माइनस बं सी आर माइनस बन पी पावर आर क्यू पावर एं माइनस आ यहार केशल हो गया यहां से एक पी कॉमण निकाला तो यहां क्या बचा आर माइनस बन तो एण और पी तो जो है आपका हो गया कि बचा क्या समेशन के अंदर ए माइनस वन सी आर माइनस में आब इसको आर हम बंसे लिख सकते हैं यह जो है कैसे किया हम बाइनोमील में अल्री पढ़ चुके होते हैं ठीक है अब यह वतारी जरुट नी ह्पडनी ही ए बड़न सम देखा है न हमने आप इसको द्यान सी देखो यह पी प्लस क्यू की पावर एन मायनेस बनीज वन का एक्स पेंसल लिखा हुआ है क्या लिखा हुआ न है और विसमें तो और P प्लस Q कितना होगा 1 अभी बताया था यहाँ पर दो ही कहानी होती है सक्षेज या फैलर तो उसका सम कितना होगा 1 तो 1 पावर N-1 कितना हो गया 1 तो यह हो गया आपका NP तो यह आपका आगया मिल आगे बात सोमच में प्रूफ कर दिया है ठीक है अब दुसरी बात आत समिशन ओफ स्वरी सिगमा का स्कूर और वह होता है एक साइप आई पी आई एक साइ स्कूर माइनस मीन का स्कूर यहां पर भी आई जो है बंच से लेके एन तक चलेगा अभी हमने देखी वेरिवल क्या है आपका आर तो यह हो जाएगा आर इसको है और प्राबबिलिटी हो जाएगी एन सी आर पी पावर आर क्यू पावर एन माइनस आर आर जो रहा है कहा से कहां तक जाएगा या आई में ले ले लो कोई दिककत में इसको आर भी ले सकते हो कि अब इसको इसे हमें सॉल्व करना है तो आर जीरो से लेके एंसर हृ इस एंस्याट यह को लिखा एंबाय यहां बचा है ना है अब लिखे बचा हैं अब लिखते हो अगया है अगें कि बाइनोमियल में आपके समेशन बता चुके होते हैं ठीक है यह आ जाना है चाहिए समझ में यह होगा एन अभी यह जो आर उसको लिखा आर माइनस बन प्लेस बन तो एन तो कॉमन चल रहा है अब आर माइनस के साथ यह पूरा मिल्टिप्लाई कर दिया एक बार कि और यह बन चलाई उसके साथ समेशन एन मौइनस बन सी आर मांइनस बन प्लेस बन एन रंटीक ओड़ीut यह हो गया एन ताइम अब एन इन माननेस बन चाहने पूरा माइनस वन सी आर्म अंगमस अपाइग उस्याल अभी इन माननस वन अपान में यहां तक बाद समझ में आ रहे हैं लिखा हूँ है summation of n-2 cr-2 P power r q power n-r जिक है? अब यहाँ पर r हम 0 सतन ले जा सकते हैं 2 से लेके n तक ऐसा कर सकते हैं I do mail में देख चुके है summation of यह लिखा हूँ n-1 cr-1 p power r q power n-r और n-p का square छली रहा बिश्वर चल रहा है आपका अब द्यान से समझ ना क्या लिखा जा रहा आगे तो एंग माइनस बन के साथ क्या आएगा अब इस देखो यहां से में पीस क्वर यही कॉमन लेलो यहां किया हो गया गया पी-2 पीस क्वर कॉमन लिया अब यह जो है यह द्यान प्लस क्यूंगे पावर एन माइनस बन का एक्सपैंसें और यह चल रहा है आपका एन पी का इसको देटीव एन इसकर पीस अब यह आपका हो गया वन तो यह वैल्यू आपकी आ गई यहां से अच्छा अब हम यहां क्या करते हैं कि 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 आ यह हो गया एम एन माइनस बन हैंना ku और इधर चाह अधर है अपका पी मैं आ इदर से और कुछ कॉमन नहीं आया है न तो कि यह एन को मल्टिपलाई करते हो तो ऊए यह स्क सब्सक्राइब तो इन दोनों में अमने एंटी कॉमन निकाला तो इधर क्या विस्ता है आपका बन और माइनस वी इस नाइच इस नहीं बट थी प्लस क्यों कितना था फ्रास वठीड कितना हो गया अपका एंपी क्यूंट प्रफ्रह टो वेरिंस आपका आगया एंपी क्यूट के बराभर ठीक है तो इसको आप कहीं लिख लो तो वेरियंस्ट जो सिगमे स्कुर होगा वह आपका होगा एंपी क्यू ठीक है यहां से स्टेंडर्ड डेविर्शन आगया आपका स्टेंडर्ड डेविशन डेविर्षन डेट किस्ट डेविशल गया अंदरूट एंपी है ठीक है और मीन कितना था एंप यह याद रखना आप तो डेरिवेशन आपसे कई पुछा नहीं जाएगा बट समझ में होना चाहिए कि कैसे आया यह ठीक है तो आपको तो याद रखना मीन मीन क्या हो गया आपका एंपी और वेरियंस हो गया एंपी क्यू तो इस्टेंडर डेविशन क्या हो गया अंडर रूट एंपी क्यों वेर एंट नमबर अफ ताइम एक्सपरिमेंट इस कंड़केट पी सक्सेस प्राबबिलिटी क्यू फेलर प्राबबिलिटी ठीक है और हम कुछ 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 अभी करते हैं तो आपको क्लियर हो is tossed 5 times and defined random variable x as number of l obtained then find mean and then find mean and standard deviation for x चेक है तो यहां पर success किसको मना गया है seekingしま किसको डिपाइम किया गया तो यह अल пл किस टाइब का है यहां पर एक जो ट्राइल है उसमें या तो तेल आ सकता है या फिर हेड़ आ सकता है और जो तो ई आपका सप्राइब किकैं नेल को तो यह आपका सक्षेइव्यस हो गया और फागे तो हम आप आंज के पांज टेल हो जाए तो यहांपे success किसको बोला गया है? टेल को और failure किसको बोला गया है? head को ठीक है? और bias coin है, तो head की probability क्या दे रखिए? 3 by 4 तो tail की probability क्या होगे? 1 by 4 ठीक है? और experiment कितनी बार conduct क्या जा रहा है? 5 times, so mean आपका हो गया, n p simple, so n हो गया 5, और P कितना है 1 by 4, so mean is equals to 5 by 4, now standard deviation, तो variance sigma square कितना होता है, N P Q, ठीक है, तो यह होगया आपका 5, N कितना है 5, P है आपका 1 by 4, और Q है 3 by 4, तो यह value आपके होगे 15 by 16, तो standard deviation कितना हो जाएगा, standard deviation sigma, इसका अंडरूट तो होगया, अंडरूट 15 by 4, इसका अंडरूट, simple question है, ठीक है, now question number 66, 66 में क्या बुला गया, if a coin is tossed 5 times, then find the probability of getting exactly 1 head, तो इस पार्ट में आप मालो कि head आना, success हो गया, और tail आना, failure हो गया, N क्या है, 5 है, ठीक है, तो first part के लिए, success हो गया, head आना, और failure tail आना, तो tail की probability भी कितनी है, half, तो आप से पुछा गया है, कि X is equal to, क्या है, exactly 1 है, तो X is equal to 1 है, मतला आपको कितनी success चाहिए, 1 success चाहिए, यह बाद सोज में आती है, अभी हमने देखा था, अभी प्रूफ किया था, उस समय एक मेंने यहाँ पर एक table बनाई थी, याद आ रहे है, जिसमें random variables है, 0, 1, 2, 3, 4, आर यह बाद समझ में, तो X is equal to R लिखा था, मतला, exactly R success, तो यहाँ पर success हम क्या बोलेंगे, कि आपका, एक head आजाए, उसका हमने success बोल दिया, तो X is equal to 1, यह क्या हो जाएगा, N, C, R, एक head आजाए, तो head की probability, 1 by 2 power 4, और tail की probability, 5 minus 1, half, तो उसकी power कितना हो जाएगा, 4, तो, tail की probability, हाफ, तो यह आपका first part हो गया, second part में क्या बोला है, exactly three tails, तो मालनो tail आना आपका, success हो गया, तो success की probability, हाफ, और failure की probability भी हाफ, अरे भाई, टेल है ना, तो head ओ टेल, अच्छा, coin नहीं दे रखा, तो normal coin नहीं दे, ऊपर bias coin दे रखा गा, अब यदि कोई बोला नहीं है, तो हम normal coin की बात करेंगे, चीक है, तो tail आना, कितने tail चाहिए है, हमें exactly, तो यहाँ पर हमने random variable change कर दिया, कि random variable क्या बोला गया है, tail आना, यहाँ क्या बोला था, head आना, सबज़ में आ रहा है, तो कितने tail चाहिए है, आपको exactly three, तो हमें कितनी success चाहिए, exactly three, तो वो हो जाएगा, आपका, पांच में से कितनी success चाहिए, तीन, मतलब तीन tail आ जाए, उसकी probability half, और head कितने चाहिए फिर, दो, third question, third में बोला गया है, at least one head, तो यहाँ पर हमने, at least one head, मतलब x is greater than or equal to one, नहीं यहाँ पर फिर से हमने success बोला गया, कि head आना मारा success हो गया, tail आना failure हो गया, तो वो क्या बोल रहा है, कि at least one head हो आपका, तो at least मतलब exactly one head, या फिर exactly two head हो जाए, या फिर exactly three head हो जाए, या फिर exactly four head हो जाए, या इसको हम पुरे को लिख सकते हैं, one minus, अच्छा, कितना है total, five toss हो रही है न, तो इसमें एक और आएगा, exactly five head हो जाए, इसमें, one head, two head, three head, four head, five, या फिर इसको हम बोल सकते हैं कि one minus कोई भी head न, यह लिखना simple है, उपर से भई answer आएगा, यहां से भई आएगा, तो कोई भी head ना हो, तो N, C, N कितना है, five, five C, zero, P, success, head आने की probability, और tail आने की probability power, five, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, आपको लग रहा हो कि very well आप change करते की मुझा आ रहे हो भाई, कोई कुछ भी कर सकते हैं हमारे हाथ में, success, failure, किसको मानना है, वो according to question हम देख सकते, confusion मत होना, क्योंकि यहां success, failure की probability half आप है, तो ऐसे देखोगे तो distinguish नहीं कर पाओगे, समझना जरूरी है, ठीक है, fourth part है, at most, at most two tails, तो यहां पर फिर से हमने success को मान लिया, tail आना, तो maximum कितने tails हो सकते हैं, दो, तो यह आप से पूछ रहा है, zero success, या फिर one success, या फिर two success, यह पूछ तो zero success आना, five, three, zero, half power, zero, half power, five, एक success मतलब एक tail आजाए, tail की probability half, head आने की probability half, exactly, दो tail आजाए, और तीन, head आजाए, यह पूछा गया आप से, fifth में क्या वो लाग ए, at least one head, and at most, three head, अब success किसको बोल दिया, हमने head आना, तो आप से बोल रहा है कि, एक head आजाए, कम से कम, और maximum कितने आ सकते हैं, तीन head, तो इसको लिख दो, 5C1, half power 1, half power 1, half power 4, फैलर, 5C2, half power 2, half power 3, तीन head आजाए, तो उसकी probability, power 3, और फैलर की probability, बतलब टेल आने की probability, 5-3, that is 2, बात समझ में आगे होगी, ठीक है, यह जो लिखा है न, x12, इसको ऐसे भी लिख सकते हम, यह ऐसे, इसलिए बता रहा हूँ है, क्योंकि कहीं कहीं question में, ऐसा लिखा जाए, तो आप घवराना मत, रेंडम बेरिवल की तो नियुमरिकल वैली होती है, तो जैसे यहाँ पर हेड आना, तो हेड क्या क्या आ सकते हैं, यह एक आ सकता है, दो आ सकता है, तीन आ सकता है, कोई सोचे हैं कि एक सबन से थ्री लिखा है, तो भाई है 2.5 फुरीना आएगा, तो कहीं कहीं ऐसा लिखा होता है, इसलिए मैंने ऐसा ही बता दिया, यह घवराने की जन्वत नहीं है, तो आपका फिप्ट पार्ट हो गया, ना कुश्चन नमर शिक्स्टी सेवन, शिक्स्टी सेवन कुछ अच्छा कुश्चन है, शिक्षी सेवन कया जव थेखो, अपरसन के जब बॉएजर इन वर्वर्ड और बैक्वर्ड दिय्क्टी सेवन कहीं को खो, अफर 11 सेप्ट इन हो मनी वैसं इन हो मनी वैसं तो, away from the original position where the probability of forward step is 0.4 and backward step is 0.6 probability of forward step is 0.4 and probability of backward step is 0.6 अब यहां से देख सकते हो कि दोनों का समभन है मतलब एक बंदा या तो आगे बढ़ेगा या फिर पीछे आएगा और उसने मेंसन भी कर रखा है अब कुश्चन क्या है द्यान से सुनना कुश्चन क्या है कि कोई एक पोजिशन है वहां से उसने स्टार्ट किया अब इसकी प्राबिबिलिटी बताओ कि 11 स्टेफ के बाद 11 स्टेफ के बाद वह अपनी ओरिजिनल पोजिशन से एक स्टेफ दूर हो तो एक स्टेफ दूर हो इसका मतलब आपको समझ में आ जाना चाहिए चिए और एक बंदा जैसे यह है ठीक है वह आगे जा रहा है या फिर पीछे आ रहा है ठीक है अगर एक स्टेफ चल रहा है त्टिेल इलेवन स्टेफ के बाद एक स्टेफ औरिजिनल पोजिशन से दूर हो एक स्टेफ तो वह स्टेफ आगे भी हो सकता है या फिर पीछे भी हो सकता है अरे बही मों जैसे बंदा यहां था वो पीछे आ गया तो एक step दूर हो गया या बंदा आगय चला गया तो भी एक step दूर हो गया उससे यह बास सबंज में आने चाहिए अब यह कैसे हो सकता है बहुत ही simple question है जहां से सुनना माल लो यह उसकी original position है एक स्टेप दूर होने के लिए आपके पास टोटल कितनी स्टेप से 11 स्टेप तो एक स्टेप दूर होने के लिए मान लोगो कुछ फॉर्वर्ड स्टेप चला कितने दो फॉर्वर्वर्ड चला फिर यहां से सुनना दो फॉर्वर्वर्ड चला मतलब वो पहुझ गया यहां पर यहां से स्टार्ट कर रहा हूँ ठीक है एक फारवड चला फिर चला फारवड और फिर बैकवर्ड चल लिया फिर फिर बैकवर्ड चल लिया ठीक है फिर फारवड चल लिया कितने स्टेप्स हो गए दो दो शिक्स फिर बैकवर्ड चला फिर फारवड चला यह कितने हो गए आपके एट फिर बैकवर्ड चला बैकवर यहां पर वह अगन आप काई यहां पर उति के है यह दो तो फॉर्वर्वड और यह सिक्स वार्वर्वर्ड चलाय वैक वरकेसे निए ग़ीacao यह यह पांच पीछे चले야 जहां से सुनना की बंदा जहां से सुनो मालों यह उरिजिनल पोजिशन है यहां से स्टार्ट करें तो छे फॉर्वर्वर्ड स्टेप कभी भी चल दे और पांच बेकवर्ड कभी भी चल दे उन 11 स्टेप में कि बास समझ में आ रहे हैं 11 steps में 5 forward step कभी भी चल दें कभी चलने का मतलब यह है मेरा कि ऐसे ने की जरूरी नहीं है कि जैसे हमने बनाया यही हो वह बन्दा मालो कि छे forward चल जाए है कि एक दो तीन चाहर पांस और फिर पांच बैकवर चल दें यह देखो पांच हो लो तो भी वो इस पोजिशन पर आ रहा है या फिर ऐसा बोले हम कि तीन फारवर्ड चले या एक फारवर्ड चले फिर बैकवर्ड चले फारवर्ड बैकवर्ड फारवर्ड बैकवर्ड फारवर्ड बैकवर्ड फारवर्ड बैकवर्ड बैकवर्ड कितने स्टेप्स कोई भी वह फ्वार्वर्श दे लिए थो फॉरवर्वब्ट कि किस फॉर्वर्वर्ष ना से CETS को पाइव लिया आज को स्टोब आपने स्मां ग्र form पर के लिए लिए सॉनन dot c214 निए तो उसकी प्रबाबिबिलिटी से में आगए प्रवट को फॉइंट फॉर की पावर्ड शिक और बाकि बचे इस्टेप्स कितने पांच तो बहुत चलेगा से बैकर वर्ट उसकी प्रावब्लियटी तो कहने का मतलब यह है कि अधि हम forward को सक्षेज माने तो forward को सक्षेज माने तो हमें exactly कितने forward step चलाना है 6 यह ऐसे बोलो random variable is equal to 6 मतलब हमें तक्सेज यहां क्या माना गया forward step को exactly 6 हमें forward चलानी है अब वो 11 steps में से 6 कोई सी भी चल सकता है यह बात आपको सोज में आनी चाहिए और वो यहां पर हो गया 11 सी 6 मतलब 11 में से कोई भी 6 step ले लिए वो आगे चल रहा है forward चल रहा है और बाकी 5 backward ठीक है और फिर दुसरी कानी क्या हो सकती है कि यह तो हमने बोल दिया कि यह एक step आगे जा रहा है अब यह भी तो सकता है एक step पीछे आजाए एक step पीछे कब आजाएगा वही आपको सोज में आ गया होगा कब आ जाएगा जब वो पांच step forward चले कि और शिक्स स्टेफ बैकवर्ड चले पांच step forward चला दी और शिक्स स्टेफ बैकवर्ड चला दी तो वह हमेशा original position के left में आ जाएगा मना फार्वर्ड हमने ऐसे माना तो बात सुझ में आगे तो इसके left में आ जाएगा जब एक step दूर आ जाएगा कब जब 5 फार्वर्ड चले और 6 बैकवर्ड चले और एक step आगे right side में कब आएगा जब वह 5 फार्वर्ड चले और पांच step बैकवर्ड चले और आगे बास सब्सक्राइब और यह कहानी जो हम लिग रहे हैं ना मैं अब फिर से बता रहा हूं को जैसे हमने probability of string किया है उसी टाइप से तो यह तो एक सब्सक्राइब करीगा 525 आगे बास समझ में तो प्रावबिलिट्य वाले जो भी कुश्चन थे आप उनको ऐसे भी कर सकते हो नाव कुश्चन नूमर 68 68 देखो क्या है रेंडम बेरिवल एक्स हैस्ट फॉल इंग प्रावबिलिटी डिस्रिविशन रेंडम बेरिवल है एक यह अ सब्सक्राइब को कर वनिक यहकर में प्रावबिलिटी से सब्सक्राइब कर्सक्राइब कर दो ऐसे हुक्राइब सेवन के स्कूल प्लस के तो यह आपका हो जाएगा एक्स फोर फाइव सेक्स सेवन एंड एट ठीक है तो आपसे पुछा गया है वैल्यू आपके प्रवाबियूटी ऑफ रेंडम वेरिवल वेन एक्स लेसें के एंड सेव और एक्स लेटर देन 6 ओके तो सबसे पहले तो हमें के निकाल लेते हैं के कैसे निकालेंगे की वाबियूटी दिस्ट्यूशन में समेशन आप पी आए शुट भी बन तो जीरो प्लस के प्लस टू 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 के प्लस ट्री के प्लस के स्क्वेर प्लस 2K स्क्वार प्लस 7K स्क्वार प्लस K शुड़ भी 1 तो यहां से हो गया यह 10K स्क्वार और 5K 8K और वो 9 9K माइनस 1 शुड़ भी 0 कॉड़िटिक है इसको हम फेक्स के फेक्टर एक तो दिख रहा है आपको माइनस 1 दिख रहा है तो के मैनस 1 हो गया और दूसरा होगया आपका है ठीक है दूसरा आपका हो जाएगा 10K फ्लस 1 सब्लस 1 और के फ्लस 1 और माइनस 2 तो के की बैलियो आगे ही माइनस 1 और 1 by 10 अब कौन सी वयली एक्सेप्टेब्ट होगी यहां पर मैनस 1 रखते है तो probability negative or if probability cannot be negative so case should be 1 by 10 minus 1 ko htana padega so kya 1 by 10 ya kao ya first part now second part me kya wala probability of random variable with x is less than 3 x is less than 3 that means x is 0 x is 1 and x is equals to 2 to 0 for probability kya is 0 1 for probability k 2 for probability 2k so yoga up cut 3k so 3k value kya 1 by 10 so probably to a guy is 3 by 10 okay now third part third part me wala gaya x is greater than 6 x is greater than 6 that means x is equals to 7 1 वस एकी possible case है एक तक तो जाना नहीं हमें तो वह हो जाएगा आपका 7 k square plus k k की value हमें पता है क्या है 1 by 10 थिक है तो इसका LCM लेंगे तो 100 आएगा और इधर 7 तो यह हो जाएगा 10 plus 7 that is 70 थिक है तो 17 by 100 हो गया नव कुश्चन नूमर 69 में क्या वला है the mean and variance of a binomial variable x are 2 and 1 respectively find the probability that x takes the value greater than 1 okay तो आपको इस problem में में और वेरियंस दे रखा है अच्छा में और वेरियंस दे रखा को है कि तो मीन आपका होता है बायमेल डिस्टिउबिशन है तो एंपी और वेरियंस जो होता है वो दाए म१ Бार्य वेरियंस्थि होता है आपका सिगना क्या होता है इंटर्ड अब आप बोलोगे यहां पर तो वैरिवल तीन है आपके पास एन पी और क्यू बट हम जानते हैं बाइनुमिल डिस्टिबुशन है तो प्लस क्यू शुट भी वन एक एक एक्वेशन आपको पता है अब यहां पर दो वैरिवल है टोटल तीन वैरिवल है एन पी क्यू तो आपका आगया हाफ क्यू है आप आगया तो पी आपका हो गया हाफ तो यहां से एन निकल जाएगा पी यहाफ रख दो तो एन आगया फो तो बतला आपका बाइनुमिल डिस्टिबुशन के सारे वेरिवल्स जो है वह आ गए एन नमबर आप टाइम्स एक्स्परिमेंट इस टू तो अ थ्री एन फॉर टच को फॉर से आगे जाएंगे क्या नहीं जाएंगे या ऐसे निकालो या इसको बोलो बन मैनस एक इस इक इंगल टुझी जीरो और एक इस इकल टुझी युकल टुझा यह करो एक ही बात है तो यह हो गया वन माइन स्टीरो टैम्स सक्षेज आ जीरो टाइस बिल्रा फेलर फोर टाइमस बिल्रा है इसके लिए सक्सेस एक बार एट इस पीजिए पावर बन और फेलर कितनी बार आ रहा है तीन बार कि यह आपका होगे इसका नोट तो कि विट आउट